परिचय मैडम, हमने अभी अभी एक नई कार खरीदी है, लीजिये मिठाई खाईए बदाई हो संजय, मिठाई के लिए धन्यवाद, तो अब तुम अपनी नई कार में स्कूल आओगे? हाँ मैडम, मेरे पिता जी, रोज मुझे नई कार में स्कूल छोड़ेंगे, और मैं वापस स्कूल बस से घर जाया करूँगा बहुत अच्छे संजय, हम सभी रोज स्कूल आते हैं हम में से कुछ बस से आते हैं, कुछ स्कूल बस से, और कुछ अपनी गाडियों से लेकिन क्या तुम जानते हो, कि पहले के लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे आया जाया करते थे? बहल गाड़ी और तांगे से मैडम शाब बाश संजय, आओ प्राचीन काल में यातायात के लिए उप्योग किये जाने वाले कुछ साधनों के बारे में जाने बच्चों, इस पाठ में हम आने जाने के विभिन साधनों और दूरियों के मापन और गतियों के प्रकारों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे क्या आप जानना चाहते हैं कि प्राचीन काल में लोग कैसे आवागमन करते थे? प्राचीन काल में एक स्थान से दूसरे स्थान पर आने जाने के लिए लोग हमेशा पशुओं का उपियोग करते थे। प्राकृतिक संसाधनों का उपियोग कर सकते हैं। इसलिए जैसा कि आप देख सकते हैं, आज कहीं भी आने जाने के लिए हमारे पास मोटर गाडियां, बसें, रेल, मोटर बाइक, हवाई, जहाज, दिप्त्यादी हैं। माप का परिचय क्या आप जानते हैं, लोग कैसे समझते हैं कि उन्होंने कितनी दूरी तक यात्र की है, या किसी कूरसी की टांग की लंबाई कितनी है, यह कार्य मापन क्रिया से किया जाता है। माप का अर्थ किसी अग्यात राशी यानि परिमान की उसी प्रकार की कुछ ग्यात राशी से तुलना करना है। जैसे स्कूल से आपके घर की दूरी, माप के मात्रक, प्राचीन काल में माप के मात्रकों में एक पैर, एक कदम की दूरी और हाथ की चौडाई का उप्योग किया जाता था, किन्तु इन्हें सही मानना कठिन होता था, क्यूंकि लोगों के पैरों की लंबाई में अंतर होता था, मात्रकों को मानक रूप देने के लिए मीटरी पद्धती का उपियोग शुड़ू हुआ, यह पद्धती मापन का एक मानक मात्रक है, और आज प्रचलित मापन के मानक मात्रकों की प्रणाली, अंतर राष्ट्रिय मात्रक प्रणाली, यानि International System of Units, SI मात्रक कहलाती है, SI मात्रक की लंबाई एक मीटर होती है, प्रत्येक मीटर को सौ समान भागों में बाटा जाता है, इन्हें सेंटिमीटर यानि CM कहते हैं, प्रत्येक सेंटिमीटर के दस समान भाग होते हैं, इन्हें मिलीमीटर यानि MM कहा जाता है, दूरियों के मापन के लिए हम एक शब्द का उप्योग करते हैं, जिसे किलोमीटर कहा जाता है लंबाई का मापन किसी वस्तु की लंबाई मापने के लिए हमें एक सही उपकरण की जरूरत होती है, ताकि सटीक परिनाम मिले उदाहरण के लिए बढ़ाई का मापक औजार दरजी के मापक उपकरण से भिन होता है अगर इनका उप्योग एक दूसरे के स्थान पर किया जाए, तो आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि इससे कितनी गड़बढ होगी वक्र रेखा की लंबाई मापना किसी वक्र रेखा को मापने के लिए मानक मापक फीता परियाप्त नहीं होता वक्र रेखा की सही लंबाई जानने के लिए आपको एक भिन उपकरण का सहारा लेना है मापन के लिए आप वक्र रेखा के बराबर धागे का उप्योग करें आप धागे का उप्योग उसे वक्र के एक सिरे से दूसरे सिरे तक खीच कर करेंगे ऐसा करने के बाद आप धागे को सीधा ताने और उसकी लंबाई मापे आपको वक्र की सही लंबाई मालूम हो जाएगी गतशील वस्तुएं आप देखेंगे कि कुछ वस्तुएं जब आप उन पर बलका उप्योग करते हैं, तब चलती हैं या अपने आप चलती हैं जैसे आप मधुमक्कियों को एक फूल से दूसरे फूल पर उड़ते हुए देखेंगे इसी तरह आप देखते होंगे कि बिजली चालू कर देने पर किसी पंखे की पंखडी घूमती है इसे गति कहा जाता है, इसकी व्याख्या किसी वस्तु की स्थिती में समय के साथ होने वाले परिवर्तन के रूप में की जाती है गतियों के प्रकार जैसा की आप जानते हैं, गति किसी वस्तु की स्थिती में समय के साथ होने वाला परिवर्तन है इस स्थिती में परिवर्तन का निर्धारण दूरी की माप से किया जा सकता है आईए गतियों के प्रकारों पर विचार करें सरल रेखिये गति यह गती का वह प्रकार है जिसमें वस्तुएं सीधी रेखा में चलती हैं, उदाहरन किसी परेड में सैनिकों का मार्च पास्ट वृत्तिय गती यह किसी वस्तु की वह गती है जिसमें किसी स्थान से दूरी नियत रहती है उदाहरन घडी की सुईया आवर्ति गती यह गती का वह प्रकार है जिसमें कोई वस्तू एक निश्चित समय अंतराल के बाद अपनी गती को दोहराती है उदाहरण किसी जूले में जूलते किसी बच्चे की गती सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं उप्योग में लाए जाने वाले यातायाद के आधुनिक साधन किसी अग्यात राश की किसी अग्यात राश से तुल्ला करना मापन कहलाता है अग्यात निश्चित राश को मातरक कहा जाता है प्राचीन काल में पैर की लंबाई, उंगली की चुड़ाई और एक डग या कदम की दूरी माप के मातरक थे आज प्रचलित माप की मानक मातरिक पद्धती अंतराश्ट्रिय मातरक प्रणाली यानि SI मातरक के रूप में जानी जाती है किसी वस्तु की लंबाई मापने के लिए हमें सही उपकरण का उप्योग करना चाहिए ताकि परिणाम सठीक हो किसी वस्तु की स्थिती में समय के साथ साथ होने वाला परिवर्तन गति कहलाता है गतियों के तीन प्रकार होते हैं सरल रेखिय, आवर्ति और वृत्ति